हेलो गाईज, अगर आप लोग Red Hat Enterprise Linux 8 का यूज करते हैं और आप अपने Root User का Password भूल गए हो तो इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि कैसे आप Root User के Password को Reset कर सकते हो तो वीडियो को करते हैं Start So, हेलो गाईज, मैं हूँ Zerl Rock and आप देख रहे हैं Zerl Rock Technology तो गाईज, यहाँ पर हमें E Press करना है अब यहाँ पर आपका माउस काम नहीं आने वाला है आपको यूज करना है Up and Down Arrow Keys का तो मैं Side Arrow Key का यूज करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं मेरा जो यह Arrow था वो Quiet के पास आ चुका है अभी मुझे यहाँ Space देना है इसके बाद यहाँ पर मुझे Command टाइप करनी है तो गईज यहाँ पर आपको क्वेट के बाद Space देना है और एक Command टाइप करनी है और अब आपको Ctrl X प्रेस करना है तो गईज कुछ इस तरीके से आपको स्क्रीन पर दीख रहा होगा यहाँ पर हमें एक और Command टाइप करनी है गईज एक इंपोर्टेंट बात आपको Command एकदम परफेक्ट और सही टाइप करनी है आप लोग Spelling चेक कर लीजिए कि Spelling सही है यह गलत क्योंकि अगर यहाँ पर कुछ भी Spelling में मिस्टेक होती है तो आपका password reset नहीं होगा तो एक बार Spelling ठीक सही है चेक कर लीजिए तो अभी हमने यहाँ पर Command टाइप किये chroot spasless root then enter यहाँ में एक और Command टाइप करनी है passwdroot then enter तो यहाँ पर आपको एक नया password set करना है जो भी आप नया password यहाँ पर देना चाहते है वो दे सकते है password देनी के बाद यहाँ पर आपको एंटर करना है then जो आपने password दिया है उसी को फिर से यहाँ पर टाइप करना है then enter अभी हम यहाँ पर एक और Command टाइप करेंगे touch space slash dot auto relabel guys spelling देखकर नहीं तो आपका password reset नहीं होगा then press enter अभी आपको यहाँ से exit होना है simple type करेंगे exit then enter अभी यहाँ में type करना है reboot enter तो यहाँ पर हमारा PC जो है reboot हो रहा है मतलब restart हो रहा है यहाँ पर थोड़ा time ले सकता है PC तो यहाँ पर आपका PC थोड़ा time लेगा आपका password reset हो रहा है तो यहाँ पर हम enter प्रेस करेंगे अभी जो है हमारे system reboot हो रहा है मतलब कि हमारे system restart हो रहा है तो मैंने root का password reset किया था तो मैं जाओंगा अपने root user के पास not listed में username root enter तो चेक करते कि मैंने जो password दिया था वो reset हुआ है या नहीं मेरा password था 123 enter तो आप लोग देख सकते कि redit enterprise linux 8 के root user का password जो है वो reset हो चुका है successfully तो गाईज इस तरह से आप अपने root user का password reset कर सकते हो तो गाईज इस वीडियो को करते हैं end मैं हूँ जरल लॉक फिर्म हूंग आपस अपनी next वीडियो में जरिक वीडियो झाल